नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी एक किसान हैं तो आपके लिए यह एक बड़ी खुशखबरी है। जैसे कि आप सभी को पता है कि सरकार द्वारा kisan yojana को लेकर बड़ा ऐलान किया गया था कि जिन किसानों की e-kyc कंप्लीट हो पाएगी उन्हीं को ग्यारहवीं किस्त दी जाएगी। लेकिन दोस्तों, ग्यारहवीं किस्त की जो अंतिम तिथि सरकार द्वारा निर्धारित की गई थी उसको अब बढ़ा दिया गया है। क्या अंतिम तिथि बढ़ाई गई है उसके बारे में बताया जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों, कुछ किसान यहाँ पर ऐसे होंगे जिनको ग्यारहवीं किस्त के साथ चार हज़ार रुपये दिए जाएंगे। तो दोस्तों, वह किसान कौन से होंगे उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखेगा और आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल पर आप पहली बार आए तो चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिल सके उसके लिए आपको दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करना पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों आपको इस चैनल के माध्यम से सही सटीक जानकारी सही समय पर प्रोवाइड कराई जाती है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, केंद्र सरकार द्वारा किसानों को बड़ी राहत दी गई है। प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana का लाभ लेने वाले सभी किसानों को e-kyc करना अनिवार्य है, जिसकी अंतिम तिथि सरकार द्वारा 31 मार्च 2022 रखी थी। यानी कि e-kyc करने की अंतिम तिथि सरकार द्वारा 31 मार्च 2022 निर्धारित की गई थी, लेकिन साइट पे काफ़ी लोड है जिससे कि किसान e-kyc नहीं कर पा रहे हैं। दोस्तों, साइट काफ़ी बिजी जा रही है, साइट नहीं खुल पा रही है, इससे किसान काफ़ी परेशान भी हैं। कमेंट भी आते रहते हैं, सर हमारी केवाईसी कंप्लीट नहीं हो पाई है क्योंकि साइट ही नहीं खुल पा रही है। तो दोस्तों, अब सरकार द्वारा जो अंतिम तिथि थी वह बढ़ा दी गई है। दोस्तों, अगर आपने e-kyc नहीं की है तो आप आसानी से आप केवाईसी कर पाएंगे। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि e-kyc करने की जो तिथि बढ़ाई गई है उससे पहले आपको e-kyc करनी होगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आने वाली ग्यारहवीं किस्त बिना e-kyc के किसानों को नहीं दी जाएगी। हालांकि 10 किस्तें अब तक ट्रांसफ़र कर दी गई हैं, लेकिन काफ़ी ऐसे किसान हैं जिन तक किस्तें नहीं पहुंच पाई हैं या फिर दोस्तों उनकी किस्त बीच में ही रोकी गई हैं। pm kisan samman nidhi yojana के अंतर्गत रजिस्टर्ड करोड़ों किसानों के लिए यह एक बड़ी खुशखबरी है। दोस्तों, जैसे कि हमने आपको बताया है कि केंद्र सरकार ने इस योजना के अंतर्गत लाभ पाने के लिए अनिवार्य की गई e-kyc की प्रक्रिया को पूरी करने के लिए निर्धारित डेट में बढ़ोतरी की गई है। अब दोस्तों, प्रधानमंत्री किसान पोर्टल पर अपडेट की गई जानकारी के मुताबिक मैं आपको बता दूं कि जो अंतिम तिथि निर्धारित की गई है अब वह 22 मई 2022 तक e-kyc किसान कर पाएंगे। यानी कि जो अंतिम तिथि बढ़ाई गई है वह 22 मई बढ़ाई गई है। यानी कि 22 मई तक अंतिम जो किसान हैं e-kyc कर पाएंगे, जो कि पहले 31 मार्च 2022 निर्धारित की गई थी। वहीं दोस्तों, 12 करोड़ से भी ज़्यादा किसानों को लाभ दिया जा रहा है। गौरतलब है कि kisan samman nidhi yojana के अंतर्गत लगभग 12 करोड़ तिरपन लाख किसान रजिस्टर्ड हैं। ऐसे में जो किसान अब तक e-kyc की प्रक्रिया को पूरा नहीं कर सके हैं, उनके लिए यह बेहद ही राहत भरी खबर है। और बता दें कि सरकार ने pm kisan samman nidhi yojana के लाभार्थियों के लिए e-kyc प्रक्रिया को अनिवार्य किया हुआ है, जिसे पूरा करना भी जरूरी है। तो दोस्तों, आप जल्दी से जाइएगा और e-kyc कर लीजिएगा। आप बताना चाहेंगे कि e-kyc पूरा करना जरूरी है और किस प्रकार से आप इसको पूरा करेंगे, चलिए इसके बारे में एक बार यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana के लिए योजना के तहत केंद्र सरकार देश के किसानों के अकाउंट में छः हज़ार रुपये सालाना ट्रांसफ़र करती है। हर चार महीने में किसानों के अकाउंट में दो हज़ार रुपये ट्रांसफ़र किए जाते हैं। और गौरतलब है कि भारत सरकार ने सभी किसानों के लिए e-kyc को अनिवार्य किया था, क्योंकि दोस्तों काफ़ी ऐसे किसान हैं जो पात्र नहीं हैं, इस योजना के लायक नहीं हैं, वह फिर भी इस योजना का लाभ प्राप्त कर रहे हैं। तो दोस्तों, जो पात्र किसान हैं उन तक लाभ नहीं पहुंच पा रहा है, तो इसी स्थिति को देखते हुए सरकार द्वारा यह नया नियम लागू किया गया था, जिसमें e-kyc करना अनिवार्य सरकार द्वारा कर दिया गया था। आप सीधा ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं, P M Kisan dot G O dot in type कर लीजिएगा। दोस्तों नोट कर लीजिए इसको, मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ अगर आपको मालूम नहीं है। P M dot sorry P M Kisan dot G O dot in, एक बार फिर रिपीट कर दे रहे हैं, P M Kisan dot G O dot in official website है दोस्तों। आप सीधा ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के वाई सी कर सकते हैं। अगर आप स्वयं करेंगे दोस्तों तो आपको एक भी रुपया नहीं देना है। मोबाइल से करते हैं या फिर डेस्कटॉप से, लैपटॉप से, इसे भी आप स्वयं करते हैं तो आपको एक भी रुपया नहीं देना है। या फिर आप किसी भी जनसेवा केंद्र पर जाकर, कंप्यूटर कैफे पर जाकर आप आसानी से e-kyc को कंप्लीट करा सकते हैं और दोस्तों आप लाभ प्राप्त कर सकते हैं। अब दोस्तों जो चार हज़ार रुपये दिए जाएंगे वह किन किसानों को दिए जाएंगे, यानी किन किसानों को दिए जा सकते हैं, तो उसके बारे में भी यहाँ पर जान लीजिए। जिन किसानों की दसवीं किस्त रुकी हुई है, ठीक है ना, जिस जिन किसानों की दसवीं किस्त दोस्तों रुकी हुई है और वह ग्यारहवीं किस्त भी लेना चाहते हैं तो दोस्तों ग्यारहवीं किस्त के साथ ही सरकार द्वारा आपको दोनों किस्तें एक साथ दी जा सकती हैं। इनके चार हज़ार रुपये सरकार द्वारा एक साथ दिए जा सकते हैं अगर आपकी किस्तें रुकी हुई हैं तो। जो भी आपकी किस्त रुकी हुई है एक दो तीन, हो सकता है कि एक एक e-kyc करवाने के उपरांत दोस्तों आपको पूरी किस्तें सरकार द्वारा ट्रांसफ़र कर दी जाए। तो दोस्तों कोई भी सवाल है सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवाल को जवाब दिया जाएगा। और आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।